जेनरलिस्ट कलब भिवानी का वार्शिक समारहो रविवार को लोहारू में आउजित किया गया। इस कारेक्रम में मुख्यातिथी के रूप में कृषी मंत्री जेपी दलान ने शिरकत की और देश के विकास में पत्रकारों की भूमिका को एहम योगदान बताया। वहीं इस समसर पर तृत्य देवगरत विशिस्ट स्मृति प्रशकार भिवानी के वरिष्ट पत्रकार गोपिनात आचार्य को दिया गया। वहीं उन्होंने बताया कि इस सम्हारों में देवगरत विशिस्ट स्मृति प्रशकार भिवानी के वरिष्ट पत्रकार गोपिनात आचारिय को मुख्य अतिती दुवारा दिया गया। पत्रकार गोफ्य आचार्य के वहिए उनकी आवाज को सरकार तक पहुंचाता है। जनलिस्ट कलफ द्वारा स्थापीति ये तीसरा वार्ड दिया गया है इस से पहले हम दो वार्ड ओर दे चुके हैं और ये द्वानी से वरिष्ट पत्रकार सुरोगेश्री द्यवरत जी वशिष्ट के नाम पर अस्तापित किया हूँ आवाड है यह अव़ाड हम उस आदमी को देते हैं जिसने पत्रकारma को उसका अपना व्यक्तिगत योग दान रहा हो पत्रकारma को जिसने के खोशिश कि हो नए डिशा देने की ऐसे सब्सक्राइब कंट करते हैं इस बार कि हमारे पंं मीतल जी हैं उनके ध dilemma में पांच वें वो इसना के व shifts करते हैं उन नौर्म्स को देखते हुए जो अवारण है वो दिया जाते है, भुष तीसरा देवरत वसिष्ट समर्ति पुरुष्कार श्री गोपिनाजी को दिया गया गोपिनाजी की 50 साल की पत्रकारिता में योगदान है और उनका अपना एक अकबार है शाफ्ताई का अकबार है और अपने समय में उन्होंने जो है पत्रकारिता के लिए भाद कुछ किया हु जो लोहर चुतने पत्रकाई तक को मेटिंग कारेकरम ऐसा नहीं हुआ जो हमने आज करवाया है यह कारेकरम आज से 25 साल पहले बताए जारा की कहा गया है यह आज जो कारेकरम हो है वो जनरलिस्ट कलब भिवानी की दुवारा लोहर उक्याई की माधम से यहां कारेवाय करव वार को संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन द्वारा संत निरंकारी मिशन के चोथे गुरूप बाबा हरदेव सिंग जी महराज का 66 वाजन दिवस मनाये गया इस अवसर पर महिंत चरंदास महराज वे विधायक गंस्याम सराफ द्वारा चोधरी बंसिलाज